Target with Alok online institute से मैं गौरव निरंजन, भूगोल पर्यावरण का आपका अध्यापक। शिक्षक पात्रता परीक्षा, उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा, जो उत्तर प्रदेश की एक बहुत बड़ी परीक्षा है, होने जा रही है और संभावित तिथि भी आ गई उसकी और अक्टूबर लास्ट में आपका फॉर्म भी डाला जाएगा उसका। हमारे इंस्टीट्यूट में एक बैच सफलतम पूर्वक चलाया जा रहा है, जिसमें हमारे सभी टीचर मेहनत के साथ पढ़ा रहे हैं और लगभग 70 प्रतिशत कोर्स को समाप्त कर दिया गया है। थोड़ा सा कोर्स बच्चों का और बचा हुआ है, उसको भी समाप्त कर दिया जाएगा टाइमली। एक आप लोगों के लगातार फ़ोन कॉल्स और मैसेज आने के कारण हमारे डायरेक्टर सर ने एक एक डायरेक्टर सर ने एक डिसीजन लिया है और डिसीजन के तहत जो लोग अभी तक छूटे रह गए हैं, जो भी अभ्यर्थी अभी तक छूटे रह गए हैं, उनको इस बैच में शामिल किया जा रहा है और एक नया बैच चलाया जा रहा है। बैच चल रहा है, उसमें दो चार क्लासें भी हो गई हैं। आप लोगों के पास अभी भी मौका है और उस बैच में शामिल होने के लिए और उस बैच में शामिल होने की प्रक्रिया जो है वो मैं बता देता हूँ। हम लोग उत्तर भारत की या कह लीजिएगा भारत की, बल्कि उत्तर भारत नहीं भारत की, हम लोग भारत की सबसे अच्छी ऑनलाइन ऑनलाइन और लाइव क्लास देने में माहिर हैं और हमारे शिक्षकों से आप बखूबी परिचित हैं। प्रत्येक शिक्षक के अंदर कुछ ना कुछ गुणवत्ता है और वो अपनी गुणवत्ता पर हमेशा खरा उतर रहा है। ये आप लोगों का प्यार और स्नेह मिल रहा है, जिस कारण से हम लोग एक और आपके लिए बैच ला रहे हैं। अभी भी जो लोग छूटे हुए हैं, मौका है आपके पास, आइए इस बैच में जुड़िए और अपनी सफलता को सुनिश्चित कर लीजिएगा, ठीक ना। हमारे ऑनलाइन बैच से जुड़ने के लिए जो हमारी संस्था की ओर से नंबर जारी किया गया है, उस नंबर को मैं आपको बता देता हूँ। नंबर जारी किया गया है हमारी संस्था की ओर से eight three eight two eight three eight two eight three eight two nine double six nine double six double seven nine double seven nine. ये हमारी कोचिंग की ओर से ये नंबर आपके लिए जारी किया गया है। इस नंबर पर कर केवल आपको U P T E T U P T E T entry U P T E T या U P T E T entry लिखकर सेंड कर देना है व्हाट्सएप के माध्यम से। आपको बैच में एडमिशन दे दिया जाएगा। जो भी प्रक्रिया है, हमारे जो काउंसलर्स हैं वो आपसे संपर्क करेंगे और आपको उसमें एडमिशन दे दिया जाएगा। चलिए बिना किसी देरी के हम लोग जो आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला है, चौथा या पांचवा पार्ट होगा ये महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला का। इस श्रृंखला को हम लोग स्टार्ट करते हैं और इसके लिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। <coughs> और पहला क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन है नीली क्रांति संबंधित है।
नीली क्रांति हमारे देश में, आप ये टॉपिक भूगोल पर्यावरण में भी पढ़ते हैं, इकोनॉमिक्स में भी पढ़े होंगे, कृषि संबंधित, कृषि से संबंधित है। तो नीली क्रांति संबंधित है, ये टॉपिक नीली क्रांति है या गुलाबी क्रांति है, भूरी क्रांति, काली क्रांति, श्वेत क्रांति, ये सारा का सारा आपको कृषि में पढ़ाया जाता है। पूछा नीली क्रांति संबंधित है दुग्ध उत्पादन से, पुष्प उत्पादन से, मत्स्य उत्पादन से या फल उत्पादन से। देखिएगा जो नीली क्रांति है, नीला पानी होता है, पानी से संबंधित है और पानी में हम मत्स्य पालन करते हैं। और याद रखने का तरीका याद रखिएगा, नीला पानी होता है और उस नीले पानी में हम मछलियों का उत्पादन कर रहे हैं, इसलिए इसको नाम दे दिया गया मत्स्य उत्पादन में। तो नीली क्रांति संबंधित किससे है? तो नीली क्रांति संबंधित है मत्स्य उत्पादन से। किससे संबंधित है? मत्स्य उत्पादन से, मछलियों के उत्पादन से संबंधित है, मछली पालन से संबंधित है। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा देख लीजिएगा। <coughs> ये मैंने आपके लिए विश्व भूगोल से लिया है, क्वेश्चन पूछे जाते हैं भूगोल से। निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में मरुस्थल नहीं पाए जाते हैं? निम्नलिखित में से वह कौन सा महाद्वीप है जहां पर मरुस्थलों का अभाव पाया जा रहा है, एक भी मरुस्थल नहीं पाया जाता है? तो वह कौन सा महाद्वीप है निम्नलिखित में से जिसमें एक भी मरुस्थल नहीं पाए जाते हैं, ठीक ना? तो उस महाद्वीप का नाम पूछ रहा है जिसमें एक भी मरुस्थल नहीं पाए जाते हैं, तो इसका सही आंसर है यूरोप महाद्वीप। यूरोप महाद्वीप में एक भी मरुस्थल नहीं पाए जाते। अगर ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि वह कौन सा महाद्वीप है जिसमें सर्वाधिक मरुस्थल पाए जाते हैं, वह कौन सा महाद्वीप है जिसमें सर्वाधिक मरुस्थल पाए जाते हैं, तो सर्वाधिक मरुस्थल जिस महाद्वीप में पाए जाते हैं उस महाद्वीप का नाम है ऑस्ट्रेलिया। उस महाद्वीप का नाम ऑस्ट्रेलिया है और जिस महाद्वीप में नहीं पाए जाते उसका नाम यूरोप है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में सर्वाधिक क्या पाए जाते हैं? मरुस्थल पाए जाते हैं, ठीक ना। और ऑस्ट्रेलिया में सर्वाधिक मरुस्थल पाए जाने के कारण इसे प्यासी भूमि का देश कहते हैं। क्या कहते हैं? प्यासी भूमि का देश, क्योंकि वर्षा नहीं होती और वर्षा ना होने के कारण पूरा का पूरा देश में सूखा पड़ा रहता है या मरुस्थलों का विकास हो गया है, इसलिए प्यासी भूमि का देश कहा जाता है। <coughs> चलिए क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर तीन। पिघले हुए मैग्मा, पिघले हुए मैग्मा से सर्वप्रथम निर्मित चट्टान है। मैग्मा, सबसे पहले हमें समझना होगा मैग्मा क्या होता है। ये मान लीजिएगा हमारा धरातल है, ये धरातल है, यहाँ पर हम और आप हैं। जैसे जैसे धरातल के अंदर की परतों में जाते हैं, जैसे जैसे धरातल के अंदर की परतों में जाते हैं, टेम्परेचर अधिक होता है और टेम्परेचर, टेम्परेचर अधिक होने के कारण जो यहाँ पर ठोस है वह ठोस किसमें कन्वर्ट हो जाता है? तो ठोस द्रव में परिवर्तित हो जाता है। ठोस किसमें परिवर्तित हो जाता है? तो ठोस द्रव में परिवर्तित हो जाता है।
ठीक ना। इस द्रव को ही क्या नाम दिया जाता है? इस द्रव को नाम दिया जाता है मैग्मा। इस द्रव को क्या नाम दिया जाता है? तो इस द्रव को नाम दिया जाता है मैग्मा। और जब यह मैग्मा पृथ्वी के अंदर की परतों को तोड़ते हुए बाहर आता है तो इसी को हम क्या नाम दे देते हैं? इसी को हम नाम देते हैं लावा, ठीक ना। तो मैग्मा, यहाँ पर मैग्मा शब्द यूज किया है, तो जब बाहर निकला तो मैग्मा या लावा, और लावा जब तक अंदर रहेगा तो मैग्मा। तो कह रहे हैं कि लावा या मैग्मा से सर्वप्रथम निर्मित चट्टानें कौन सी हैं? जब लावा धरातल पर आता है तो धरातल पर आने के बाद धीरे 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 वो क्या होने लगता है? ठंडा हो जाता है। और जब लावा धीरे धीरे ठंडा हो जाता है तो लावा के धीरे धीरे ठंडा होने के कारण इससे किसका निर्माण हो जाता है? तो लावा के धीरे धीरे ठंडा होने के कारण इससे निर्माण हो जाता है चट्टानों का। और सर्वप्रथम जो चट्टानें बनती हैं उनको नाम दिया जाता है प्राथमिक चट्टान। क्या नाम दिया जाता है? प्राइमरी चट्टान, प्राथमिक रॉक या प्राइमरी रॉक, प्राथमिक चट्टान। क्या नाम दिया जाता है? प्राथमिक चट्टान नाम दिया जाता है। और इन इन <coughs> चट्टानों में कौन सी प्राथमिक होती है? तो आग्नेय चट्टान को हम प्राथमिक चट्टान कहते हैं, क्योंकि लावा के शीतलीकरण के बाद सबसे पहले जो चट्टानों का निर्माण होता है उनको हम क्या नाम दे देते हैं? आग्नेय। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आग्नेय चट्टान। सही आंसर इसका क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा आग्नेय चट्टान। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर तीन के बाद क्वेश्चन नंबर चार की ओर चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है, निम्न में से कौन सी गैस हमें सूरज की घातक किरणों, पराबैंगनी किरणों से रक्षा करती है? ठीक ना, तो कौन सी गैस, कौन सी गैस? हमारे पास वायुमंडल है और हमारा जो वायुमंडल है उस वायुमंडल में पांच परतें पाई जाती हैं। सबसे नीचे वाली परत होती है क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बाह्य मंडल। समताप मंडल, समताप मंडल में यहाँ पर ओजोन गैस की एक परत होती है, ओजोन परत क्या होती है? यहाँ पर ओजोन परत होती है। अब जब मैं कह रहा हूं कि ओजोन परत होती है तो यह परत किससे बनी हुई है? ओजोन गैस। और ओजोन परत करती क्या है? सूर्य से आने वाले हानिकारक पराबैंगनी किरणों, हानिकारक पराबैंगनी किरणों से या तो उनको रोक लेती है यानी अवशोषित कर लेती है, या उन्हें परावर्तित कर देती है, या उन्हें रोक लेती है यानी अवशोषित कर लेती है या परावर्तित कर देती है। अब देखिएगा क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी गैस हमें सूरज की घातक किरणों यानी परा, पराबैंगनी किरणों से रक्षा करती है? ओजोन परत रक्षा करती है और ओजोन परत का निर्माण जिस गैस के द्वारा हुआ है उस गैस का नाम है ओजोन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ओजोन। सही आंसर क्या हुआ? <coughs> तो इसका सही आंसर हो जाएगा ओजोन। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर पांच देखते हैं हम लोग। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग समझ जाएंगे। एक क्वेश्चन UPTET, 2007 में पूछा गया है, ठीक ना, 2007 का है, ठीक ना। एक मैं एक प्रैक्टिस सेट से उठाया हूं, उसमें लिखा हुआ था ये। देखिएगा क्वेश्चन कितना सिंपल है, लेकिन देखिएगा कितनी भाषा लिखा है। वो कह रहा है जब जल जलबाष्प वायुमंडल में अवक्षेपित यानी संघनित होती है होकर द्रव के रूप में पृथ्वी पर गिरती तो उसे क्या कहते हैं? यानी पान टेम्परेचर अधिक होगा, जल गर्म होगा, गर्म जल का बाष्पीकरण होगा, बाष्पीकरण से बादल बनेंगे और बादल में संघनन की प्रक्रिया होगी, और जब बादलों में संघनन की प्रक्रिया हो जाती है तभी बारिश होती है। तो कह रहे हैं जब संघनन की प्रक्रिया संघनित होकर द्रव पृथ्वी पर गिरता है तो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम बारिश कहते हैं। क्या कहते हैं? तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम क्या कहते हैं? वर्षा। ये बताइए, इतना सिंपल सा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इतने सिंपल सिंपल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और इस सिंपल क्वेश्चन आप तभी कर पाएंगे जब आपके पास कॉन्फिडेंस हो। और सबसे पहले जब भी आपको पेपर मिल जाए उस पेपर को एक बार अच्छे से रीडिंग कर लीजिएगा। बीच बीच में आप लोग करते क्या हैं कि उसमें दो क्वेश्चन हार्ड देगा, एक क्वेश्चन सिंपल दे देगा, वही हार्ड वाले क्वेश्चन में आप लोग फंसे रहते हैं, सिंपल क्वेश्चन तक पहुंच नहीं पाते। इसलिए सलाह ये दी जाती है कि आपको जैसे क्वेश्चन पेपर मिले सबसे पहले उन क्वेश्चन को पढ़िएगा, जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं उनको पढ़ लीजिएगा, जो भी सिंपल होंगे उनको कर लीजिएगा, जो भी आपको लगता है हमसे नहीं हो रहा उनको छोड़ दीजिएगा। तो प्राथमिकता किसको देनी है? सबसे पहले आपको सारे के सारे क्वेश्चन पढ़ लेना है। <coughs> इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा वर्षा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर पांच की ओर चलते हैं और पांच देख लीजिएगा। कटीली झाड़ियां पाई जाती हैं। कटीली झाड़ियां, ऐसी झाड़ियों को हम कटीली झाड़ियां कहते हैं जिनमें कांटे पाए जाते हैं। और कटीली झाड़ियों के, कटीली झाड़ियां ऐसे स्थानों पर पाई जाती हैं, कटीली झाड़ियां ऐसे स्थानों पर पाई जाती हैं जहां पर वर्षा क्या होती है, जहां पर वर्षा अत्यंत कम होती है, बहुत कम होती है। तो अब कह रहा है कि कटीली झाड़ियां पाई जाती हैं गर्म तथा आर्द्र विषुवतीय जलवायु क्षेत्र में। अब देखिएगा आर्द्र का मतलब यहाँ पे नमी है और विषुवत रेखीय क्षेत्र की बात कर रहा है, और हम जानते हैं कि विषुवत रेखीय क्षेत्र में वर्षा अधिक होती है। गर्म तथा शुष्क मरु, मरुस्थलीय जलवायु में, बिल्कुल सही बात है, गर्म होगा और मरुस्थल जहां पर होंगे, मरुस्थलों में सर्वाधिक कटीली झाड़ियों का विकास हुआ है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। हमें बकाया पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है, जब हमें ऑप्शन मिल गया हम टाइम बचाएंगे अपना और हमारा टाइम बच गया, ठीक ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गर्म तथा शुष्क मरुस्थलीय जलवायु में पाई जाती हैं आपकी कटीली झाड़ियां या कटीली वनस्पति, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर छह के बाद क्वेश्चन नंबर सात की ओर चलते हैं। देखिएगा स्वर्णिम रेशा, रेशा की बात हो रही है। स्वर्णिम रेशा निम्न में से किसे कहा जाता है? चाय को, कपास को, जूट को या रबर को? चाय, कपास, जूट या रबर। तो स्वर्णिम रेशा की बात हो रही है। स्वर्णिम रेशा यहाँ पर किसके लिए शब्द यूज किया जाता है? स्वर्णिम रेशा यहाँ पर शब्द यूज किया जाता है जूट के लिए। किसके लिए शब्द यूज किया जाता है? तो इस शब्द किया जाता है जूट के लिए शब्द यूज किया जाता है स्वर्णिम रेशा। आपको शब्द याद रखना है, कहीं मिलेगा नहीं आपको, ये नया शब्द आया एकदम। स्वर्णिम रेशा किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? जूट को कहा जाता है। अच्छे से इसको याद रखिएगा, ठीक ना। <coughs> क्वेश्चन नंबर सात के बाद क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है पृथ्वी का जुड़वा ग्रह निम्न में से कौन है? पृथ्वी का हम जुड़वा ग्रह बोले या पृथ्वी की जुड़वा बहन बोले, तो पृथ्वी की जुड़वा बहन कौन है? बृहस्पति, शनि, शुक्र या मंगल। पृथ्वी का आकार और आकृति लगभग शुक्र के आकार और आकृति के एक समान है, यानी जिस प्रकार शुक्र का आकार एवं आकृति है वैसा ही आकार और आकृति किसका है? पृथ्वी का है। इसलिए शुक्र ग्रह को पृथ्वी की क्या कहा जाता है? जुड़वा बहन कहा जाता है। आठ ग्रह हमारे पास, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। अगर एक क्वेश्चन पूछा जाता है पृथ्वी का जुड़वा ग्रह, तब तो हमने शुक्र कह दिया। अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए कि सौरमंडल के जुड़वा ग्रह किसे कहा जाता है, सौरमंडल के जुड़वा ग्रह किसे कहा जाता है, जुड़वा ग्रह कहा जाता है, तो ऑप्शन में आपको अगर शुक्र और पृथ्वी मिल जाए, शुक्र और पृथ्वी मिल जाए और ऑप्शन में आपको अरुण और वरुण भी मिल जाए, अरुण और वरुण, तो आप सही कौन सा करेंगे? तो आप अरुण और वरुण को सही करेंगे, क्योंकि जुड़वा ग्रह शब्द जो है, जुड़वा ग्रह, यह शब्द आमतौर पर अरुण और वरुण के लिए यूज किया जाता है। पृथ्वी और शुक्र के लिए जो शब्द यूज किया जाता है वो है जुड़वा बहनें, ट्विन सिस्टर, जुड़वा बहन किसे कहा जाता है? तो पृथ्वी और शुक्र। अगर इस प्रकार क्वेश्चन आ जाए सौरमंडल के जुड़वा ग्रह कौन कौन से या किसे कहा जाता है, और ऑप्शन में शुक्र और पृथ्वी भी है, अरुण और वरुण भी है, तो आप टिक किसको करेंगे? आप टिक करेंगे अरुण और वरुण को। किसको सही कर देंगे? अरुण और वरुण को आप सही कर देंगे, ठीक है ना। चलिए <coughs> क्वेश्चन नंबर आठ के बाद क्वेश्चन नंबर नौ की ओर चलते हैं। विश्व भूगोल से लिया हमने, पूछ रहा है निम्न में से पृथ्वी का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? निम्न में से पृथ्वी का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो विश्व का सबसे ऊंचा पठार पूछ रहा है या पृथ्वी का सबसे ऊंचा पठार भी पूछ सकता है, एक ही बात है। तो सबसे ऊंचा पठार, अब देखिएगा विश्व का पूछ रहा है तो दक्कन, मालवा, छोटा नागपुर और तिब्बत। तो अमूमन ये क्वेश्चन हर एक व्यक्ति जानता होगा कि तिब्बत का पठार विश्व का सबसे ऊंचा पठार है और तिब्बत का पठार विश्व का सबसे ऊंचा पठार होने के कारण इसको एक नाम दिया जाता है, इसको नाम दिया जाता है विश्व की छत।
क्या नाम दिया जाता है इसे? इसको एक नाम दिया गया और नाम दिया गया विश्व की छत। विश्व की छत किसे कहा जाता है? तो विश्व की छत तिब्बत के पठार को कहा जाता है। जिस देश में उस देश का नाम क्या है? तिब्बत। और अगर महाद्वीप की बात करें कि तिब्बत का पठार किस महाद्वीप में है, तो तिब्बत देश किस महाद्वीप में है? एशिया महाद्वीप में है। किस महाद्वीप में है? एशिया महाद्वीप में है, ठीक ना। चलिए बोलिए, इतनी बात क्लियर है? <coughs> इतनी बात क्लियर तो आगे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ के बाद देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस। देखिएगा इस बार के जो क्वेश्चन है वो मैं प्रीवियस ईयर में जो आपके क्वेश्चन आए हुए हैं उनको उठा के लाया हूँ। कैसे सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, एक दो बीच में कठिन क्वेश्चन डालता है और बाद में फिर से सिंपल पूछ लेता है। मानव निर्मित या मानव जनित आपदा का उदाहरण है। आपदा यानी एक घटना जिससे मानव की मानहानि की क्षति होती है, जान माल की क्षति हो जाए, उसको हम आपदा कहते हैं, ठीक ना। मानव निर्मित आपदा है भूकंप मानव के द्वारा लाए जा सकते हैं, नहीं लाए जा सकते हैं। सुनामी, सुनामी मानव के द्वारा नहीं लाए जा सकते। रासायनिक आपदा या भूस्खलन, भूस्खलन का मतलब होता है पृथ्वी का ढह जाना, धरातल जो है वो नीचे खिसक जाना, उसको हम भूस्खलन कहते हैं। तो अगर देखा जाए अगर रासायनिक आपदा नहीं होता तो इसका सही आंसर हम भूस्खलन कर सकते थे, लेकिन रासायनिक आपदा इसका सबसे सही आंसर होगा। रासायनिक आपदा मतलब रसायनों के द्वारा उत्पन्न होने वाली आपदा। मैं प्रदूषण पढ़ाता हूँ और प्रदूषण पढ़ाता हूँ जल प्रदूषण। तो जल प्रदूषण उत्पन्न होने के कारणों बताता हूँ कि अधिक मात्रा में जो हमारे कारखाने हैं, जो हमारे कारखाने हैं उनसे रासायनिक पदार्थ निकलते हैं और नदियों में जाके मिल जा रहे हैं, जिस कारण से नदियों का पानी प्रदूषित हो रहा है। खेती में अधिक मात्रा में रासायनिक उर्वरकों का उपयोग किया जा रहा है, जिस कारण से मिट्टी का क्षारीयतापन बढ़ता जा रहा है, ठीक है ना। तो रासायनिक उर्वरक और रासायनिक आपदा जो है वो इनमें से इन चारों ऑप्शन में सबसे सही होगा मानव निर्मित आपदा में। अगर ये रासायनिक आपदा ना हो कि यहाँ पर भूस्खलन रासायनिक आपदा ऑप्शन में नहीं होता तो हम इसका इन तीनों में तब सबसे सही आंसर क्या हो जाता, भूस्खलन हो जाता, ठीक ना। <coughs> चलिए क्वेश्चन नंबर दस के बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लीजिएगा। एक क्वेश्चन मैं क्लास में पढ़ाया हूं। भोपाल गैस आपदा, जिसको हम भोपाल गैस आपदा या भोपाल गैस त्रासदी के नाम से भी जानते हैं, भोपाल गैस आपदा के लिए कौन सी गैस जिम्मेदार है या कौन सी गैस जिम्मेदार थी? Option A methyl isocyanide, option B है मीथेन, ऑप्शन सी है कार्बन मोनोऑक्साइड और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो भो, भोपाल गैस त्रासदी के लिए जो उत्तरदायी गैस थी उसको शॉर्ट नेम में एम आई सी कहा जाता, MIC, methyl isocyanide, methyl isocyanide, cyanide भी बोलते हैं, साइनाइड भी बोल देते हैं, ठीक ना। तो मिथाइल आइसोसाइनाइड वह गैस है जिसके द्वारा भोपाल गैस त्रासदी या भोपाल गैस आपदा जैसी समस्या उत्पन्न हुई थी, ठीक ना। भोपाल गैस आपदा या भोपाल गैस त्रासदी, मिथाइल आइसोसाइनाइड इसका सही आंसर हो जाएगा।
<coughs> चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह के बाद आइए क्वेश्चन नंबर बारह पर। कौन सी गैस ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट से संबंधित नहीं है? ग्रीन हाउस प्रभाव, ग्रीन हाउस प्रभाव वायुमंडल में जो सूर्य होता है, सूर्य के द्वारा, ये हमारा सूर्य है और ये हमारा धरातल है, तो सूर्य के द्वारा जो प्रकाश धरातल पर आता है, ये दिन के समय प्रकाश आता है और रात में यह प्रकाश परावर्तित होता है। तो जब रात में यह प्रकाश परावर्तित हो रहा होता है या दिन में भी अधिक मात्रा में, कुछ मात्रा में दिन में भी परावर्तित हो जाता है, तो धरातल से टकराने के बाद जब ये सौर प्रकाश परावर्तित हो रहा होता है तो वायुमंडल में कुछ गैसें पाई जाती हैं। यह गैसें इस प्रकाश को बाह्य अंतरिक्ष में जाने से रोकती हैं। इस घटना को ग्रीन हाउस कहते हैं और ग्रीन हाउस गैसें कहते हैं इनको, जो इनको रोकती हैं। इन गैसें जब बाह्य अंतरिक्ष में नहीं जाएँगी तो हमारे धरातल का टेम्परेचर बढ़ा देंगी और धरातल का टेम्परेचर जब बढ़ा देंगी तो इस प्रभाव को हम ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं, हरित गृह प्रभाव कहते हैं, ठीक ना। <coughs> तो ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए संबंधित गैस नहीं है। कौन सी गैस है? नाइट्रोजन, यानी नाइट्रोजन के ऑक्साइड के द्वारा तो उत्पन्न होती है। कार्बन डाइऑक्साइड भी फैलाती है, मीथेन भी फैलाती है। सीओ, सीओ इसका सही आंसर नहीं होगा। कौन सी गैस ग्रीन हाउस इफेक्ट से संबंधित नहीं है, तो इसमें सही आंसर सीओ हो जाएगा, सीओ नहीं है। आपकी सीएफसी नाइट्रोजन होता है, सीओ टू होता है, मीथेन होता है, आपकी सीएफसी होती है, आपकी ओ थ्री होती है, आपकी सल्फर डाइऑक्साइड होती है, आपका एच टू होता है। ये सारी की सारी गैसें ग्रीन हाउस गैसों के लिए, ग्रीन हाउस गैसें होती हैं, ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए ये जिम्मेदार होती हैं, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह के बाद आइएगा क्वेश्चन नंबर तेरह पर। कह रहा है कि समुद्री प्रदूषण के कारण नष्ट हो रहे हैं भूमध्य रेखीय वन, पतझड़ वन, कोणधारी वन या मैनग्रोव वन। देखिएगा समुद्री प्रदूषण, अगर हम भारत की बात कर लें तो भारत ये रहा, समुद्र मतलब बंगाल की खाड़ी यहाँ पर, यहाँ पे अरब सागर, तो समुद्र के किनारे जो वनस्पति पाई जाती है समुद्री प्रदूषण से सबसे ज्यादा प्रभावित वही होगी। तो समुद्रों को, समुद्र के किनारे यानी खारे पानी में, समुद्र के किनारे यानी खारे पानी में जो वनस्पति पाई जाती है उस वनस्पति का नाम मैनग्रोव वनस्पति है। उस वनस्पति का नाम क्या है? तो उस वनस्पति का नाम मैनग्रोव वनस्पति है। तो अगर समुद्री प्रदूषण बढ़ता है तो समुद्र में, समुद्र में पाई जाने वाली वनस्पति बहुत ज़्यादा प्रभावित होगी और समुद्र में जो वनस्पति पाई जा रही है उसका नाम मैनग्रोव वन है। तो मैनग्रोव वन समुद्री प्रदूषण के कारण सर्वाधिक प्रभावित होते हैं या सर्वाधिक मात्रा में क्या हो रहे हैं, नष्ट हो रहे हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मैनग्रोव वन। सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मैनग्रोव वन। बोलिए, इतनी बात क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह के बाद क्वेश्चन नंबर चौदह देख लेते हैं।
कह रहा है निम्नलिखित में से या इनमें से कौन सा बंदरगाह पूर्वी तट का सबसे गहरा भूमिवर्ती चारों ओर से भूमि से घिरा हुआ पूर्ण रूप से सुरक्षित बंदरगाह है? देखिएगा, पूर्वी घाट की बात करें तो चेन्नई भी है यहाँ पर, और चेन्नई के नीचे यहाँ तूतीकोरन है, यहाँ पर पारादीप है और पर विशाखापट्टनम है। देखिएगा वर्तमान समय में जो सबसे गहरा बंदरगाह है भारत का वो पारादीप है। कौन सा है? पारादीप बंदरगाह है। और पारादीप के, के बाद यदि दूसरे नंबर पे कोई सबसे गहरा है तो उसका नाम विशाखापत्तनम है। कह रहा है कौन सा बंदरगाह है पूर्वी तट का सबसे गहरा भूमिवर्ती चारों ओर से भूमि से घिरा हुआ पूर्ण रूप से सुरक्षित बंदरगाह है, तो इसका नाम हो जाएगा पारादीप। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, पारादीप, पारादीप, पारादीप। और दूसरा सबसे गहरा, चाहे भारत का भी पूछ लीजिएगा, भारत का दूसरा सबसे गहरा, तो दूसरा पूछता तो इसका सही आंसर हो जाएगा विशाखापत्तनम। सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो इसका दूसरे में सही आंसर हो जाएगा विशाखापत्तनम। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह के बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्न में से कौन सा गैस ग्रीन हाउस गैस प्रभाव के लिए सबसे ज्यादा उत्तरदायी? अभी पूछ रहा था कौन सी गैस नहीं है सी ग्रीन हाउस में, अब पूछ रहा सबसे ज्यादा उत्तरदायी कौन सी गैस है? तो green house gas, green house gas प्रभाव के लिए सबसे उत्तरदायी जो गैस है वो सीएफसी है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। यह ओजोन क्षरण को भी, ओजोन परत को भी सर्वाधिक नुकसान पहुंचाती है। तो ग्रीन हाउस गैस प्रभाव के लिए सबसे ज्यादा उत्तरदायी गैस सीएफसी है। इसी के द्वारा ओजोन परत की जो मोटाई है, ओजोन परत की मोटाई में भी कमी आ रही है और ओजोन परत की मोटाई में कमी आने को हम ओजोन क्षरण कहते हैं। तो CFC gas green house gas में भी सबसे ज़्यादा प्रभावशाली है और ओजोन क्षरण के विनाश के लिए यही गैस जिम्मेदार है, ओजोन गैस के क्षरण के लिए, ठीक ना, या ओजोन परत के क्षरण के लिए, ठीक ना। हाँ चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह के बाद आइएगा क्वेश्चन नंबर सोलह। कह रहा है निम्न इनमें से कौन जल प्रदूषण का स्रोत नहीं है? पूछ रहा है कि जो जल प्रदूषण फैलाने वाले जो कारक होते हैं, निम्नलिखित में से वह कौन सा कारक है जो जल प्रदूषण उत्पन्न नहीं करता है? निम्नलिखित में से वह कौन सा कारण है जो जल प्रदूषण उत्पन्न नहीं करता? औद्योगिक अवशिष्ट यानी कचरा, यानी कारखानों से निकलने वाला कचरा, क्या कॉन्फार, क्या कारखानों से निकलने वाला कचरा जल प्रदूषण उत्पन्न करता है? बिल्कुल करता है, अभी अभी बताए थे। रेडियोधर्मी कचरा, रे, जो रेडियो एक्टिव तत्व होते हैं उनके द्वारा, कृषि जनित कचरा बिल्कुल होता है, कृषि जनित होता है, कृषि में अधिक मात्रा में रासायनिक उर्वरकों का उपयोग करते हैं, पूर्ण रूप से अगर वो रासायनिक उर्वरक पानी में नहीं घुल पाते तो अवशेष बच जाते हैं, वही अवशेष जल प्रदूषण उत्पन्न कर देते हैं। और एक कह रहा है खनन अवशिष्ट, खननों का जो अवशिष्ट होगा, अगर देखा जाए इन चारों में तो खनन अवशिष्ट सबसे अधिक सही होगा, क्योंकि खनन ऐसे क्षेत्रों में किया जाएगा, नीचे के क्षेत्रों में किया जाएगा जहां पर किसी भी प्रकार के किसी भी प्रकार से जल प्रदूषण की समस्या उत्पन्न नहीं होगी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा खने खनन अपशिष्ट, ठीक ना। <coughs> चलिए, इसका सही आंसर खनन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारत में बाढ़ संबंधी चेतावनी जारी करता है। भारत में जो बाढ़ आती है, बाढ़ से संबंधित चेतावनी कौन जारी करता है? केंद्रीय जल आयोग करता है हमारा, सिंचाई एवं बाढ़ नियंत्रण विभाग करता है, और या फिर जल संसाधन विभाग करता है। कौन करता है? तो तीनों के तीन करते हैं, साथ साथ मौसम विभाग भी इसकी चेतावनी देता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। केंद्रीय जल आयोग भी करता है, सिंचाई बाढ़ नियंत्रण विभाग भी करता है, जल संसाधन विभाग करता है, इसके साथ साथ भारतीय मौसम विभाग भी इसकी जानकारी पहले देता है, वो सूचना दे देता है, चेतावनी दे देता है, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, मैंने विश्व भूगोल से लिया है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, एंडीज पर्वतमाला का विस्तार किस महाद्वीप में है? एंडीज पर्वतमाला का विस्तार किस महाद्वीप में है? अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, उत्तर अमेरिका या यूरोप? तो एंडीज पर्वतमाला जो कि विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला है, विश्व की सबसे लंबी, विश्व की सबसे लंबी, विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, और जो विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज है। पूछ रहा है किस किस महाद्वीप में है? तो ये जिस महाद्वीप में है उस महाद्वीप का नाम क्या है? उस महाद्वीप का नाम दक्षिण अमेरिका है। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में है एंडीज पर्वतमाला। कौन सी पर्वतमाला? एंडीज पर्वतमाला दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में है, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 के बाद क्वेश्चन नंबर 19, पर्यावरण अपघटन के कारण उत्पन्न होने वाले पर्यावरण अपघटन के कारण उत्पन्न होने वाले परिणामी परिणामी खतरों में शामिल हैं कौन कौन से हैं? तो अगर पर्यावरण का विनाश होता रहेगा, अपघटन मतलब विनाश, यदि पर्यावरण का विनाश होता रहेगा तो उसके, उससे कौन कौन से खतरे उत्पन्न हो सकते हैं? भूस्खलन मतलब जो धरातल है धरातल नीचे चला जाएगा, ढह जाएगा। बाढ़ एवं सूखा, वनों में अग्नि दुर्घटनाएँ, उपरोक्त सभी। तो यदि पर्यावरण का अपघटन होता है, पर्यावरण का अवमूल्यन होता है, तो तीनों की तीनों घटना घटित हो सकती हैं। भूस्खलन भी हो सकता है, बाढ़ एवं सूखा जैसी समस्या उत्पन्न हो सकती हैं और दिन प्रतिदिन वनों में क्या लग सकती हैं, आग लग सकती हैं। जैसे अभी देखा है आपने कुछ दिन पहले अमेजन नदी के क्षेत्र में जो घने जंगल पाए जाते हैं उन्हें सेलवास कहते हैं और सघन होते हैं, सदाबहार वनों के उदाहरण होते हैं, उनमें अभी कुछ दिन पहले आग लग गई थी। <coughs> तो पर्यावरण अपघटन के तीनों के तीन इसमें खतरे उत्पन्न हो सकते हैं हमारे। भूस्खलन भी हो सकता है, बाढ़ एवं सूखा भी हो सकता है, वनों में अग्नि दुर्घटना जैसी समस्याएँ भी उत्पन्न हो सकती हैं, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 के बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 21। निम्न में से कौन सा राज्य, निम्न में से कौन सा राज्य इंदिरा गांधी नहर परियोजना से सर्वाधिक लाभान्वित है? ये जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना है, ये जिस नदी से निकाली गई है उस नदी का नाम है सतलज नदी। जिस नदी से निकाली गई है नहर उस नदी का नाम सतलज नदी है। और इस नहर के द्वारा, इस नहर के द्वारा भारत के चार राज्य लाभान्वित होते हैं। एक राज्य जो इससे लाभान्वित होता है राजस्थान है, दूसरा राज्य जो इससे लाभान्वित होता है पंजाब है, तीसरा राज्य जो इससे लाभान्वित होता है वो हरियाणा है, तीसरा कौन सा हरियाणा है, और चौथा राज्य जो इससे लाभान्वित है उसका नाम क्या है, तो उसका नाम उत्तर प्रदेश है। अभी लाभान्वित नहीं पूछ रहा है, पूछ रहा है कि सर्वाधिक लाभान्वित कौन सा हुआ है। तो इंदिरा गांधी नहर के द्वारा सर्वाधिक लाभान्वित जो राज्य हुआ है वो राजस्थान है। वर्षा कम होने के कारण ही यहाँ के विकास के लिए इस नहर का विकास किया गया था। सतलज नदी से पंजाब हरियाणा से निकाली गई, राजस्थान और उत्तर प्रदेश तक इसका क्या है, फैलाव है। थार मरुस्थल में भी ये पाई जाती है, ठीक ना। तो एक क्वेश्चन नंबर आपका 20 था। क्वेश्चन नंबर 20 के बाद आइएगा क्वेश्चन नंबर 21 पर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिएगा या ध्यान दीजिएगा। नए वन्यजीव अभ्यारण्यों की घोषणा राज्य सरकार कर सकती है, नए राष्ट्रीय उद्यानों की घोषणा केंद्र सरकार कर सकती है। देखिएगा, राष्ट्रीय पार्क जो हमारे राष्ट्रीय उद्यान या राष्ट्रीय पार्क हैं और जो हमारे वन्यजीव अभ्यारण्य हैं, वन्यजीव अभ्यारण्य, तो इन दोनों की घोषणा राज्य सरकार करती है। कौन करती है? तो इन दोनों की घोषणा राज्य सरकार करती है। जबकि जो हमारे जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र होते हैं, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र, जो हमारे जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र होते हैं, इनकी घोषणा जो है वो सेंट्रल करता है, यानी केंद्र सरकार करती है। कौन करती है? इनकी घोषणा केंद्र सरकार करती है। पढ़ लीजिएगा, कह रहे हैं नए वन्यजीव अभ्यारण्य, वन्यजीव अभ्यारण्यों की घोषणा राज्य सरकार करती है, तो ये बात तो सही हो गई। नए राष्ट्रीय उद्यानों की घोषणा केंद्र सरकार कर सकती है, तो नहीं कर सकती, ये बात गलत हो गई, ठीक ना।
तो देख लीजिएगा, पूछ रहा है, ध्यान दीजिएगा। अब अगर इसमें सत्य की बात हो रही है तो सत्य इसमें कौन है? तो इसमें केवल ए ऑप्शन सत्य है, केवल फर्स्ट। नए वन्यजीव अभ्यारण्यों की घोषणा राज्य सरकार करती है, जबकि जैव मंडल आरक्षित क्षेत्रों की घोषणा हमारी केंद्र सरकार करती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा केवल एक, ठीक है ना, यानी पहला वाला इसमें सही है बस, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 के बाद क्वेश्चन नंबर 22, ग्रीन हाउस प्रभाव पर निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, ठीक है ना। ग्रीन हाउस प्रभाव क्या होता है अभी हमने समझाया था, जो परावैगनी जो पृथ्वी पर जो ऊष्मा आती है जब वो यहाँ से लौटती है, धरातल से टकराने के बाद परावर्तित होने के बाद जब वो लौटती है तो हमारे वायुमंडल में कुछ गैसें होती हैं जो उसे बाह्य अंतरिक्ष में जाने से रोकती हैं। तो उन गैसों को हम ग्रीन हाउस गैसें कहते हैं और उनके द्वारा जो हमारे पृथ्वी का दिन प्रतिदिन टेम्परेचर अधिक होता जा रहा है, इस प्रभाव को हम ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं। तो ग्रीन हाउस प्रभाव पर निम्नलिखित पर विचार कीजिएगा। ग्रीन हाउस प्रभाव पृथ्वी और शरीर को ठंडा करते हैं। अभी यही बताया है कि ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण पृथ्वी कैसी हो रही है, गर्म हो रही है, तो ये तो बात गलत हो गई है। दूसरा है ग्रीन हाउस प्रभाव पृथ्वी पर देखे जाने वाली घटना नहीं है। ये तो पृथ्वी पर देखी जा रही है दिन प्रतिदिन टेम्परेचर का बढ़ना, तो ये बात इसमें घटना नहीं है, ये बात भी क्या है, यानी इसमें ये बात गलत है, वैसे ठीक ना, इसमें ये बात गलत है, घटना नहीं है जबकि घटना है। ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए सबसे उत्तरदायी गैस सीएफसी है, अभी अभी पढ़ाया हूँ, तो सीएफसी गैस है। तो इसमें से कौन-कौन से कारक सत्य हैं ये पूछा जा रहा है। तो ये वाली बात ग्रीन हाउस प्रभाव पृथ्वी पर देखे जाने वाली घटना नहीं है, ये बात इसमें असत्य लिखी हुई है। तो सत्य पूछ रहा है तो सत्य केवल ये तीसरा वाला हो जाएगा। तो यहाँ पर इस ऑप्शन में यहाँ पर थोड़ा मिस्टेक हो गया है, तो यहाँ पर लिख लीजिएगा केवल तीसरा सही है, ठीक ना। अगर असत्य पूछता तो असत्य हो जाता पहला और दूसरा, यानी ये वाला हो जाता। सत्य पूछ रहा है तो सत्य इसमें केवल केवल तीसरा है, ठीक ना। फिर से देख सुन लीजिएगा एक बार, ग्रीन हाउस प्रभाव पृथ्वी पर देखे जाने वाली घटना नहीं है, गलत कह रहा है, देखी जाने वाली घटना है तो ये गलत हो जाएगा। तो इसका सही आंसर केवल ऑप्शन सी, मतलब इसमें तीसरा होगा, यानी ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन बी हो जाएगा। हालाँकि यहाँ पे था तो नहीं, लेकिन हमने यहाँ पर बना दिया, यानी ये वाली बात इसमें केवल सही है, बकाया दोनों बातें कैसी हैं, गलत हैं, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस, किस ग्रह पर ग्रेट रेड स्पॉट पाए जाते हैं? मतलब एक ग्रह है जिस पर लाल कलर के धब्बे पाए जाते हैं, वो पूछा जा रहा है आपसे, वह कौन सा ग्रह है जिस पे लाल लाल रंग के धब्बे पाए जाते हैं? तो लाल रंग के धब्बे जिस ग्रह पर पाए जा रहे हैं उस ग्रह का नाम क्या है? उस ग्रह का नाम है बृहस्पति। उस ग्रह का नाम क्या है? तो उस ग्रह का नाम है बृहस्पति। तो बृहस्पति ग्रह पे लाल रंग के क्या पाए जाते हैं? लाल रंग के धब्बे पाए जाते हैं, ठीक है ना। <coughs> चलिए तेईस के बाद क्वेश्चन नंबर चौबीस आइएगा।
केंद्रीय समुद्री मत्स्य अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? Central marine central marine fish research institute पूछा जा रहा है, कहाँ पर है? मुंबई में, विशाखापत्तनम में, कोची में या कोयम्बटूर में। तो पूछा जा रहा है कि मछलियों का केंद्रीय मत्स्य अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, जहाँ पे मछलियों से संबंधित रिसर्च करते हैं। आर का मतलब क्या है यहाँ पर? आर का मतलब रिसर्च, और रिसर्च को हिंदी में क्या कहते हैं? तो रिसर्च को हिंदी में कहते हैं अनुसंधान। तो कहाँ पर है? तो एक कोचीन में है। C M F R I केंद्रीय समुद्री मत्स्य अनुसंधान संस्थान आपका कहाँ पर है? तो ये आपका कोची में है। कोची कहाँ पर है? तो कोची आपका किस राज्य में है? तो कोची आपका कहाँ पर है? तो कोची आपका केरल में है। कोची कहाँ पर है? तो कोची आपका केरल में है, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर चौबीस था। क्वेश्चन नंबर चौबीस के बाद बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की ओर चलते हैं। देखिएगा क्वेश्चन नंबर पच्चीस, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? उद्यान हाथी रिजर्व, बाघ रिजर्व और बायोस्फीयर रिजर्व तीनों है, ठीक ना। राष्ट्रीय उद्यान भी है, हाथी रिजर्व भी है, बाघ रिजर्व भी है और बायोस्फीयर भी है। बायोस्फीयर, ठीक ना, बायो वन्यजीव अभ्यारण्य पूछ रहा है कौन सा है? तो मानस, कान्हा, पन्ना, इनमें से कोई नहीं। तो हाथी देखिएगा, कान्हा और पन्ना में टाइगर तो पाए जाते हैं लेकिन हाथी नहीं पाया जाता है, तो इसका सही आंसर हो गया मानस। मानस टाइगर रिजर्व क्षेत्र। और मानस कहाँ पर है? ठीक ना, मानस कहाँ पर है? असम में। काजीरंगा और मानस अभ्यारण्य कहाँ पर है? असम में, तो ये असम में है, ठीक ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा Manas tiger reserve, Manas tiger reserve, ठीक ना। इसका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 25 का। <coughs> क्वेश्चन नंबर 25 के बाद क्वेश्चन नंबर 26 देखिएगा। निम्नलिखित फसलों में से कौन सा मिट्टी में नाइट्रोजन सामग्री को समृद्ध करता है? मैंने जब आपको, जो लोग हमारे यहाँ एडमिशन लिए उनको मैं पढ़ा रहा था कृषि, जब मैंने बताया था कि आप स्वयं से बताइएगा, आपके पास एक खेत है, क्या प्रत्येक वर्ष इसमें एक ही फसल को बोते रहेंगे? अगर मान लीजिएगा एक इस वर्ष आपने इसमें गेहूँ उत्पादन किया, गेहूँ की फसल की, तो क्या प्रत्येक वर्ष आप गेहूँ ही उगाते रहेंगे? अगर आप प्रत्येक वर्ष उसी फसल को रिपीट करते रहेंगे तो होगा क्या? होगा ये कि धीरे धीरे वहाँ की जो मिट्टी है, मिट्टी की उर्वरा शक्ति समाप्त हो जाएगी और भूमि बंजर होने लगेगी। इसलिए क्या किया जाता है, इसलिए साल दो साल पर क्या किया जाता है कि फसलों को बदल दिया जाता है। अगर इस बार गेहूँ है तो अगली बार मटर, उसके बाद चना। इससे क्या होता है, जो पौधे होते हैं उनकी जड़ों में कई प्रकार के रसायन पाए जाते हैं जो कई पोषक तत्वों का उत्सर्जन कर देते हैं। जैसे यहाँ पर पूछा जा रहा है मिट्टी में नाइट्रोजन सामग्री को कौन उत्सर्जन करता है?
आलू, सूरजमुखी, मटर, जौ, तो इसमें मटर और मटर, मटर के साथ साथ चना, मटर और चना मिट्टी में नाइट्रोजन को भरपूर मात्रा में समृद्ध कर देते हैं और पौधों के विकास के लिए नाइट्रोजन का होना बहुत आवश्यक है। अगर इस बार आपने गेहूँ उगाया तो अगली बार आप चना उगाइए, उसके बाद आप गेहूँ उगाइए, फिर देखिएगा कितनी अच्छी फसल की पैदावार होती है अगर मौसम ने साथ दिया तो। देखिएगा भारत की कृषि जो है वो मानसून पर आधारित है, बहुत अच्छी फसल है, मौसम तो साथ दे तभी तो, <coughs> ठीक ना। इसलिए ये कहा जाता है जो लोग किसान के पुत्र होंगे या खेतीबाड़ी से जुड़े होंगे वो जानते हैं कृषि एक प्रकार का जुआ होता है। फसल खड़ी हुई है, हो सकता है बारिश आ जाए और इतनी ज़्यादा बारिश हो जाए कि फसल खराब हो जाए, ठीक ना। तो सब कुछ सही रहा अगर तो मटर और चना दो ऐसी ऐसी फसलें होती हैं जो पर्याप्त मात्रा में मिट्टी में नाइट्रोजन का उत्सर्जन करती हैं। किसका उत्सर्जन करती हैं? नाइट्रोजन का पर्याप्त मात्रा में उत्सर्जन करती हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 के बाद क्वेश्चन नंबर 27, पर्यावरण के संदर्भ में भूमिगत अवशिष्ट से ऊर्जा सुविधा या रिसाइकलिंग सुविधा को नगरपालिका ठोस कचरा देने के लिए शुल्क लगाया जाने वाला शुल्क को किस नाम से जाना जाता है? इतनी बड़ी इसमें बात लिखी, इसमें केवल बात है कि जो ठोस कचरा, आ, ठोस कचरा होता है, देखिएगा लिखा होगा ठोस कचरा निपटान, जो आप देखते हैं नगर निगम वाले जो आते हैं और कचरा लेके जाते हैं आपका, तो उस जो कचरा ले जाते हैं उसके लिए आपसे एक फीस ले जाती है, एक शुल्क लिया जाता है। उस शुल्क पूछा जा रहा है, उस शुल्क को क्या नाम दिया गया, ठीक ना। नगर पालिका द्वारा ठोस कचरा जब आपके घर से लिया जाता है तो मंथली आपसे एक शुल्क लिया जाता है उसका, उस शुल्क को, उस फीस को किस नाम से जाना जाता है? रिसाइकलिंग फीस, डंपिंग ड्यूटी या डंपिंग फीस, टिपिंग फी या मटेरियल फी। तो tipping fee, tipping fee, tipping शुल्क, टिपिंग शुल्क कहा जाता है, ठीक है ना। नगर पालिका द्वारा <coughs> कचरा, कचरा जो होता है, कचरा को उठाया जब जाता है नगर पालिका के द्वारा, नगर पालिका के जो कर्मचारी होते हैं तो उनके द्वारा मंथली, नगर पालिका के द्वारा मंथली एक आपके ऊपर शुल्क या फीस लगाई जाती है। उस फीस को क्या कहा जाता है? उस फीस को टिपिंग फीस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? टिपिंग फी, ठीक है ना। तो आपको याद रखना है टिपिंग फी। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है प्राथमिक सेल कौन सी होती है? प्राथमिक सेल कौन सी सेल को कहते हैं? अभी यही बताया था, प्राथमिक सेल ऐसी सेल है जिनका निर्माण लावा के जमने के तुरंत बाद हो, यानी सबसे पहले होता है। तो कौन सी सेलों को प्राथमिक सेल कहते हैं? आग्नेय सेलों को हम क्या नाम दे देते हैं? आग्नेय सेलों को हम प्राथमिक सेल कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका आग्नेय सेल, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 के बाद क्वेश्चन नंबर 29, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है? नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ पर है? तमिलनाडु। नौकरेक बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ पर है? मेघालय। सिमलीपॉल उड़ीसा और देहांग देवांग कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश। तो गलत पूछ रहा है, निम्नलिखित में से किसका सुमेल सही नहीं है? गलत। तो नीलगिरी तमिलनाडु में नहीं है। नीलगिरी बायोस्फीयर क्षेत्र जो है वो तमिलनाडु में नहीं है, बल्कि नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्र जो है वो जिस राज्य में है उस राज्य का नाम क्या है? तो उस राज्य का नाम केरल है। यानी ये वाला ऑप्शन इसमें क्या है? सही है, ये इसका सही सुमेल नहीं है, ठीक है ना। तो एक क्वेश्चन नंबर उनतीस था और उनतीस का जो सही होगा वो होगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर उनतीस के बाद क्वेश्चन नंबर तीस आपकी स्क्रीन पर है। निम्नलिखित में से कौन सा बाह्य ग्रह नहीं है? देखिएगा, अगर सूर्य से बढ़ती हुई दूरी के क्रम में हम देखें तो हमारे पास आठ ग्रह होते हैं। सूर्य के सबसे पास बुध, बुध के बाद शुक्र, शुक्र के बाद मंगल, मंगल के बाद पृथ्वी, पृथ्वी शुक्र, सॉरी बुध, शुक्र, पृथ्वी, उसके बाद मंगल, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, अरुण वरुण। जो शुरुआत के चार ग्रह हैं ये वाले, ठीक ना, ये जो शुरुआत के चार ग्रह हैं, इन चार ग्रहों के लिए आंतरिक ग्रह बोला जाता है। इनको क्या नाम दिया जाता है? इनको आंतरिक ग्रह कहते हैं। और जो बात के मंगल, बृहस्पति, शनि, सॉरी मंगल तक तो ये हो गया, बृहस्पति से, कहां से? बृहस्पति से। मंगल इसी में आएगा। मंगल के बाद जो आपका बृहस्पति है, जो आपका शनि है, जो आपका अरुण है और जो आपका वरुण है, इन चार ग्रहों को बाहरी ग्रह या बाह्य ग्रह के नाम से जाना जाता है। ये कौन से ग्रह हैं? तो ये बाह्य ग्रह हैं और उसके पहले जो चार थे वो आंतरिक ग्रह है। पूछा जा रहा है कौन सा बाह्य ग्रह नहीं है इसमें से, तो बाह्य ग्रह इसमें से कौन नहीं है? शनि तो बाह्य ग्रह है, अरुण भी बाह्य ग्रह, बाह्य ग्रह, बृहस्पति भी है, तो इसमें बाह्य ग्रह कौन सा नहीं है? मंगल नहीं है। तो इसका क्वेश्चन नंबर तीस का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, मंगल। मंगल बाह्य ग्रह नहीं है बल्कि मंगल आंतरिक ग्रह का उदाहरण। मंगल किसका उदाहरण? आंतरिक ग्रह का उदाहरण, ठीक ना। चलिए, तो ये हमारे क्वेश्चन हो गए, ठीक ना, ये हमारे क्वेश्चन हो गए तीस, ठीक ना। <clears throat> हमारे कोचिंग में, हमारे ऑनलाइन इंस्टीट्यूट में बैच चलाए जा रहे हैं टीटी का, जिसमें एक बैच, मैं फिर से दोहरा रहा हूँ अपनी बात, एक बैच सफलतापूर्वक चल रहा है, बल्कि दो बैच चल रहे हैं सफलतापूर्वक। एक बैच सफलतापूर्वक इतने आगे निकल गया है कि उसमें लगभग सत्तर प्रतिशत कोर्स समाप्ति हो गया है, तीस प्रतिशत कोर्स और रह गया है, तो उसको हम लोग कंप्लीट करा रहे हैं। एक नया बैच आया है आप लोगों की डिमांड को लेते हुए, तो हम एक बार आपको रिमाइंडर करा रहे हैं। अभी भी यदि आप हमारे इस प्रोग्राम से छूटे रह गए हैं तो जल्दी से अपना व्हाट्सअप खोलिएगा। मैं आपको एक नंबर दे रहा हूँ, नंबर है eight three eight two eight three eight two nine double six nine double six double seven nine double seven nine. इस नंबर पर केवल आपको व्हाट्सएप के माध्यम से व्हाट्सएप के माध्यम से UPTET एंट्री लिखकर सेंड कर देना है। UPTET entry UPTET entry लिखकर सेंड कर देना है। आपको एडमिशन की प्रक्रिया, क्लास का टाइम टेबल सब कुछ बता दिया जाएगा और आपको दाखिला इस बैच में दे दिया जाएगा। जल्दी से फ़ोन उठाइएगा और कीजिएगा। देखिएगा, इस बात में कोई दोहराए नहीं है कि हम उत्तर भारत बल्कि पूरे भारत की सबसे अच्छी लाइव क्लासेज दे रहे हैं आप लोगों को। तो इस इन क्लासों का अगर आप दूर दराज के क्षेत्रों में हैं या कहीं भी हैं, अगर आप पढ़ना चाहते हैं, सक्सेस होना चाहते हैं, तो जल्दी से फ़ोन उठाइएगा, इस नंबर पर व्हाट्सअप कीजिएगा और हमारे बैच में हमारे साथ ज्वाइन हो जाइएगा और क्लासों का आनंद लीजिएगा और जल्दी से सेलेक्ट हो जाइएगा, एक अच्छी नौकरी पा लीजिएगा और ज़िंदगी में आगे बढ़ जाइएगा, ठीक ना। चलिए तो आज यहीं रख लेते हैं, इसके आगे फिर मिलते हैं। Thank you.